Hello everyone, welcome to our YouTube channel GRD Education Society. स्वागत है आप, आपका हमारे चैनल पर जिसका नाम है GRD EDUCATION SOCIETY। तो सबसे पहले हमें वही काम करना पड़ेगा, हमें चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा। आपकी स्क्रीन पर दिखा है, आप देख रहे होगे कि लिखा आ रहा है like share and subscribe and press the bell icon, ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो आज हम डिस्कस करेंगे हमारी कमांड सेंटर एंड ट्रिम। तो सेंट सॉरी CIRCLE एंड TRIM। तो सर्कल में क्या होता है, सर्कल में हम आप, मैंने आपको दिखाया था कि Radius, Diameter, 2 point, 3 point etcetera ये सर्कल पाए जाते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Radius एंड Diameter की Radius मतलब की हेल्प लेकर और Diameter की हेल्प लेकर एक टू डी स्केच कैसे ड्रॉ किया जाता है। तो सबसे पहले हमें वही काम करना पड़ेगा, हमें अपना AutoCAD डबल क्लिक कर कर ऑन करना पड़ेगा। तो हम ये अपना AutoCAD डबल क्लिक कर कर ऑन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कि हमारा AutoCAD ऑन हो चुका है। तो सबसे पहले हमें वही काम करना पड़ेगा, हमें ड्राइंग के यूनिट सेट करने पड़ेंगे। हम सबसे पहले हमें स्टार्ट ड्राइंग पर क्लिक करना पड़ेगा। तो हम स्टार्ट ड्राइंग पर क्लिक करते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने स्टार्ट ड्राइंग पर क्लिक कर दिया। तो आप देख रहे होंगे कि ग्राफ खुल गया। तो हमें जो हम पहले काम कर रहे थे वही करना पड़ेगा, हमें यूनिट्स लेने पड़ेंगे, ड्राइंग के यूनिट्स सेट करने पड़ेंगे ताकि हमारी ड्राइंग एक अच्छी तरीके से बन सके। तो हम U N I T S enter करते हैं। तो आप देख रहे होंगे आपकी स्क्रीन पर दिखा आ रहा है कि ड्राइंग यूनिट्स लिखे हुए हैं। तो ड्राइंग यूनिट्स में हम क्या करते थे, पहले उसका प्रिसीजन है जो सा लेंथ का और एंगल का चेंज करते थे, तो मैं वही चेंज कर रहा हूँ। और स्केल हम मिलीमीटर में रखते हैं। मिलीमीटर क्यों रखते हैं, क्योंकि हम मैकेनिकल ड्राइंग ड्रॉ कर रहे हैं। तो नेक्स्ट हमारा आ जाएगी लिमिट्स। लिमिट्स क्या करती है, एक ग्राफ को सेट करती है AutoCAD में कि हम मतलब किस कितना जूम आउट जूम इन कर, कर पाएँगे एक ग्राफ में। तो ये भी हम ले, मतलब ले, मैं ले रहा हूँ, आपको देख रहे होंगे one fifty by one fifty मैंने ले लिया है। तो ये अपर का लिया, लोअर का मैंने जीरो कोमा जीरो मतलब सी जीरो टैब जीरो लिया था। देन जूम देन ऑल, मतलब हम वन फिफ्टी बाई वन फिफ्टी में मतलब अपने टू डी स्केच को मतलब पूरा जूम इन और जूम आउट कर सकें। तो आज हम डिस्कस करेंगे, मैंने बताया था आपको कि हम सर्कल डिस्कस करेंगे। सर्कल में क्या होगा, Radius and Diameter, and then एक कमांड हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है TRIM, T R I M TRIM। तो हम सर्कल ले लेते हैं। हम सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हमारा सेंटर Radius कैसे बनता है। तो आपको पता ही होगा कि Diameter का हाफ जो सा होता है, हाफ हम Radius कहते हैं उसे, और जितना हम Radius ड्रॉ करते हैं वो एक Diameter हमें सर्कल बना देता है। तो हम जैसे हम एक एग्जांपल कर लेते हैं, हम जस्ट एक नॉर्मल एफ़ एट आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर लिखा हुआ है एफ़ एट ऑर्थो ऑन और ऑफ़ मतलब एक लाइन को स्ट्रेट करता है नाइन्टी डिग्री के एंगल में। तो हम फोर्टी एक ले लेते हैं Radius तो हमने, मैंने फोर्टी Radius ले लिया। तो आप देख रहे होंगे फोर्टी Radius मैंने क्यों लिया, क्योंकि ये फोर्टी Radius है, लिया है और Diameter इसका कितना आ रहा है एट्टी। तो जस्ट एक एग्जांपल के लिए मैं आपको इस वीडियो में एक सिर्फ एक एग्जांपल के लिए मैं आपको एक डायग्राम बना के दूंगा टू डी स्केच जो आप देख रहे होंगे। तो मैंने अगले कमांड लिया मैंने लाइन। तो लाइन का हम क्या करेंगे, लाइन से हम सेंटर, एक सेंटर इसके सर्कल के सेंटर से एक लाइन ड्रॉ करेंगे जिसकी डायमेंशन होगी 150। ये मैंने लाइन क्यों ली, क्योंकि मैं आपको एक नई कमांड बता रहा हूँ जिसका नाम है ट्रिम। तो ये TRIM Command कैसे लगेगी, कैसे आपको पता चलेगा ट्रिम कैसे काम करती है, तो इसके लिए मैंने एक सेंटर लाइन ली है 150। तो then फिर से मैं Radius लेता हूँ, तो Radius फिर मैंने पहले कितना लिया था 40, तो अभी मैं कितना लूँगा 40। तो मैंने सेंटर लिया लाइन का, एंड पॉइंट लिया सॉरी, तो उसके एंड पॉइंट के सेंटर से मैंने सेंटर Radius ड्रॉ कर दिया 40 लेकर। तो मैं अब मतलब जो से हमारी बीच वाली लाइन है, सेंटर लाइन है, वो उसको मैं डिलीट कर दूंगा, क्योंकि ये जस्ट मैंने एक सेंटर Radius ड्रॉ करने के लिए इसकी हेल्प ली थी। तो ये डिस्टेंस कवर हो गया हमारा 150 का। तो एक सर्कल दूसरा सर्कल कितने के डिस्टेंस पर लग गया, 150 के डिस्टेंस पर लग गया। तो ये हम नेक्स्ट कमांड फिर से लाइन लेंगे, तो हम इसके quadrant point, sorry quadrant point होता है, हाँ क्वाड्रेंट पॉइंट होता है, उसके फर्स्ट को सर्कल के क्वाड्रेंट पॉइंट को हम नेक्स्ट सर्कल के क्वाड्रेंट पॉइंट से मिला देंगे। वैसे हम नीचे भी वैसे ही करेंगे, एस्केप करके कमांड प्रीवियस कमांड कैंसिल करके एस्केप कर कर लाइन लेकर फिर से हम क्या करेंगे, नीचे जो सा हमारा क्वाड्रेंट पॉइंट है उस क्वाड्रेंट पॉइंट को क्लिक कर कर सेलेक्ट करके हम दूसरे क्वाड्रेंट पॉइंट के सेंटर से वहाँ पर हम उसको ज्वाइन करा देंगे। तो ये मैंने क्यों किया है आपको बताने के लिए, मैंने आपको पहले भी बताया था। ये आज नई हम कमांड करेंगे जिसका नाम है trim, T R I M trim. तो मैंने आप स्क्रीन पर देखोगे T R I M enter लिखा, टी आर और नीचे लिखा आ गया T R I M trim. तो डबल एंटर करेंगे आप, T R double T R and double enter, तो आपके TRIM Command शॉर्टकट है, ये एक शॉर्टकट है TRIM Command को स्टार्ट करने के लिए। तो आप देख रहे होंगे मैंने दो सर्कल हाफ उसका सर्कल कट हो गया है। तो कैसे कट हुआ है, TRIM Command को लेकर ही कट हुआ है। तो टी आर डबल एंटर जब मैंने सेलेक्ट किया तो ये TRIM Command को उन्होंने TRIM Command यूज़ कर दी, और TRIM Command का उसने क्या किया कि हमारा हाफ जो सर्कल है उसको कट कर दिया। ये उसने कैसे कट किया है, क्योंकि वो TRIM Command करती क्या है, इंटरसेक्ट जो सी लाइन आपस में इंटरसेक्ट या आपस में सर्कल जो से इंटरसेक्ट होते हैं उस सर्कल को मतलब जो से इंटरसेक्ट हुआ है उसको ट्रिम कर देती है, मतलब उसको डिलीट कर देती है। वैसे हम Diameter लेकर आप देख रहे होंगे कि Diameter लेकर मैं आपको एक Diameter की भी एग्जांपल दे देता हूँ कि Diameter लेकर कैसे सेम ऊपर वाली डायग्राम नीचे बनाएंगे। तो ये Diameter लिया मैंने 40, मैंने अगेन Diameter लिया था और डिस्टेंस मैंने फिर उतना लिख लिया, कितना लिखा हंड्रेड डिस्टेंस दिख रही है। तो फ्रेंड्स मैंने अब इसका डिस्टेंस हंड्रेड लिया है, तो पहले ऊपर वाले कितना लिया था हमने वन फिफ्टी। तो ये जस्ट मैं आपको वही बता रहा हूँ, ये मैंने जस्ट आपको एक एग्जांपल दिया है कि सेंटर Radius और सेंटर Diameter ऐसे ड्रॉ करते हैं और TRIM Command ऐसे यूज़ होती है। तो सेम मैं वैसे ही दूसरी डायग्राम आपको Diameter में बना के बना के दिखा रहा हूँ। तो जस्ट फिर से मैं लाइन कमांड लूँगा तो इसके क्वाड्रेंट पॉइंट और उसके क्वाड्रेंट पॉइंट को आपस में ज्वाइन करा दूंगा।
तो हाँ अभी हम मतलब आप देख रहे होंगे कि मैं ड्रॉ कर रहा हूँ Diameter की हेल्प लेकर। तो ये मैंने फिर से लाइन कमांड ली और उसके क्वाड्रेंट पॉइंट से सेकंड के सर्कल के Diameter के क्वाड्रेंट पॉइंट को मैंने उसके साथ ज्वाइन करा दिया। नेक्स्ट नीचे भी मैं सेम ऐसे ही करूँगा, लाइन लेकर नीचे वाले क्वाड्रेंट पॉइंट को हम दूसरी तरफ उसके दूसरे पार्ट के क्वाड्रेंट पॉइंट से हम ज्वाइन करा देंगे। तो फिर से हम वही कमांड लूँगा trim T R double enter. मैंने आपको पहले भी बताया था ट्रिम का शॉर्टकट है टी आर डबल एंटर करना पड़ेगा हमें, हाँ टी आर डबल एंटर करना पड़ेगा ताकि हमारी TRIM Command स्टार्ट हो स्टार्ट हो सके। तो वही देख रहे हो आप, मैंने इंटरसेक्ट जो सा सर्कल था लाइन के साथ जो सा इंटरसेक्ट सर्कल था वो क्या हो चुका है, डिलीट हो चुका है, मतलब ट्रिम हो चुका है। तो ये आज हमने डिस्कस किया हमारा centre radius, centre diameter and TRIM command. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलती रहे। Thank you so much friends.